Hey guys, welcome to 5 minute stock analysis video, जहां पर हम 5 मिनट के अंदर किसी भी स्टॉक का एनालिसिस करते हैं एंड ये देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है एंड उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ प्राइस एक्शन को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं एंड उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो हम आ चुके हैं ICICI Lombard लिमिटेड के वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। आज हमको काफ़ी अच्छी गिरावट इसमें देखने को मिली है, तो क्या इमीडिएटली हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर सेलिंग करनी चाहिए और क्या करना चाहिए? इस स्टॉक से रिलेटेड सारी क्यूरी आपकी सोल्व होने वाली, जितनी भी क्यूरी है सारी क्यूरी मैं यहाँ पर सोल्व करने वाला हूँ, ठीक है। देखो आज की जो, जो गिरावट हमको देखने को मिली, डेफिनेटली एक न्यूज़ बेस्ड हमको गिरावट देखने को मिली है। इसकी वजह से हमको एक न्यूज़ के कारण थोड़ा सा हमको सेलअप इसमें देखने को मिला है, लेकिन ओवरऑल इस स्टॉक का ट्रेंड क्या है वो सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं। आप कहाँ पर एंट्री कर सकते हो, टारगेट लेवल्स क्या हो सकते हैं, सारी चीज़ें हम डिटेल में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया। लॉन्ग टर्म में अगर आप इस स्टॉक को देखोगे तो प्राइस हमेशा ऊपर की तरफ मूव मूव करती गई। कोरोना में देखोगे तो एक फॉल हमको देखने को मिला था कोरोना में, एंड कोरोना के बाद देखोगे तो अगेन इस प्राइस जो है स्टॉक जो है कंटिन्यूसली अपसाइड मोमेंटम करता जा रहा था, ठीक है। फिर प्राइस जो है रिसेंटली सितंबर के महीने में देखोगे तो एक प्राइस ने हाई लगाया, उसके बाद अगर आप देखोगे स्टॉक जो है कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है, ठीक है। उसके बाद से अगर सितंबर के बाद से देखोगे इस टॉप लेवल को हिट करने के बाद प्राइस जो है कंटिन्यूसली हमको डाउन ट्रेंड में ही देखने को मिल रही है प्राइस। तो आपको एक चीज़ नोटिस करना है कि डाउन ट्रेंड में कभी भी आपको फ्रेश बाइंग नहीं करनी, ये चीज़ आपको ध्यान करना है। आपको बाय कब करना है, जब स्टॉक अपसाइड मोमेंटम कर रहा हो एंड जब ऊपर की तरफ मोमेंटम कर रहा हो तब आप इसमें बाय कर सकते हो। जैसे पहले अगर आप देखोगे तो प्राइस कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा रहा था, तो इस लेवल के आप आपने कहीं पर भी बाय किया होगा तो, तो काफ़ी अच्छा था, लेकिन इस टॉप लेवल के बनने के बाद जो प्राइस एक्शन बन रहा है वो नेगेटिव बन रहा है। तो सिंपल सी चीज़ है, नेगेटिव प्राइस एक्शन के साथ आपको फ्रेश बाइंग नहीं करनी चाहिए। आपको सेल अप के लिए अगर सेल में कोई ट्रेड मिलता है तो वहाँ पर आप ले सकते हो। शॉर्ट टर्म में कुछ दिनों के 2-3 दिनों में वहाँ पर अगर आप छोटा सा स्विंग ट्रेड करते हो तो वो आप जरूर कर सकते हो, लेकिन ओवरऑल ट्रेंड के साथ आपको चलना है, ठीक है। ओवरऑल ट्रेंड क्या अभी थोड़ा नेगेटिव दिख रहा है तो नेगेटिव साइड अगर ट्रेड मिलता है तो ज़्यादा बेटर हमारे लिए होता है। अब यहाँ पर हम चलते हैं इसके डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। यहाँ पर हम प्रॉपर एनालिसिस करेंगे एंड देखने की कोशिश करेंगे आप अगर फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो किस लेवल के ऊपर आपको करनी चाहिए और क्या आपका स्टॉप लॉस हो सकता है, टारगेट क्या हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम डिटेल में देखें। देखो सबसे पहले तो रिसेंट का जो एक मेजर इसका जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल था, जो एक राउंड लेवल नंबर था वो था 1400 का राउंड लेवल नंबर, ठीक है। तो ये 1400 के राउंड लेवल नंबर के आसपास मैं एक ट्रेंड लाइन को मार्क कर देता हूँ, फिर हम देखते हैं उसमें उससे क्या वो क्यों इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं 1400 के आसपास एक ट्रेंड लाइन को मार्क किया। अब ये जो इंपॉर्टेंट लेवल इसलिए देखो प्राइस जब पहली बार प्राइस ने कोरोना से पहले जो हाई लगाया था वो समवेयर अराउंड इसी के आसपास था, चौदह सौ का एक राउंड लेवल नंबर है तो उसी के आसपास ट्रेड किया था। फिर आ, कोरोना का फॉल के बाद अगेन प्राइस देखोगे तो इसी के ऊपर रेजिस्टेंस फेस करी थी। फाइनली यहाँ पर ब्रेकआउट लिया, ब्रेकआउट लेने के बाद इसको रीटेस्ट किया एंड रीटेस्ट करने के बाद एक से दो बार प्राइस ने इस पर सपोर्ट भी लिया। लास्ट टाइम यहाँ पर सपोर्ट लिया था, उसके बाद देखोगे रिसेंटली देखोगे तो प्राइस ने इसको नीचे की तरफ ब्रेकडाउन किया था। ब्रेकडाउन करने के बाद अगेन प्राइस ने ऊपर बुलिश मोमेंटम दिया लेकिन सस्टेन नहीं कर पाई प्राइस। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल है, अभी अगर मैं रिसेंट की बात करूँ तो यहाँ पर देख सकते हो प्राइस ने ऑलमोस्ट चौदह सौ का लेवल एक से दो बार यहाँ पर रिसेंटली हिट कर चुकी है, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो एक सिंपल सी बात है, ऊपर से हमको कंटिन्यूसली एक डाउन ट्रेंड ही देखने को मिल रहा है। अगर यहाँ से अगर आप देखोगे टॉप लेवल से तो प्राइस एक्शन सिंपली एक नेगेटिव प्राइस एक्शन बन रहा है और जो लास्ट स्विंग आया था समवेयर अराउंड चौदह सौ से ऊपर और यहीं पर था। एंड यहाँ पर देख सकते हो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है और इसी को हिट करने के बाद प्राइस दो बार हिट किया लेकिन सस्टेन नहीं कर पाई। एंड फाइनली जो इसकी नेक लाइन थी उसको नीचे की तरफ ब्रेक डाउन किया। तो अब यहाँ से कितना सेलअप और आ सकता है या फिर यहीं से अगर बुलिश मोमेंटम देता है तो हम कहाँ फ्रेश बाइंग कर सकते हैं, ठीक है। देखो एक चीज़ आपको समझनी है, जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है वो है चौदह सौ का लेवल। चौदह सौ के लेवल के ऊपर जब तक प्राइस ऊपर की तरफ नहीं मूवमेंट करती, चौदह सौ के ऊपर जब तक नहीं जाती तब तक आपको कोई बड़ा मोमेंटम नहीं देखने को मिल सकता। स्टॉक में बड़ी तेजी हमको नहीं देखने को मिलेगी जब तक कि प्राइस चौदह सौ का लेवल ब्रेक नहीं करेगी। ये चीज़ आपको समझनी है, क्योंकि देख सकते हो इतनी बार प्राइस ने इसको हिट किया, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह ये काम कर रहा है। अभी फिलहाल रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है क्योंकि दो बार प्राइस हिट कर चुकी है, फिर से प्राइस इसके ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रही और कंटिन्यूसली वहीं से हमको गिरावट इसमें देखने को मिल रही है। एंड अभी लास्ट टाइम में जो इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था समवेयर अराउंड इसने जो लो लगाया था ये लो था, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो प्राइस इसके लो के आसपास ओपन हुई, तो जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था उसी के आसपास ओपन हुआ और उसी का जो है नीचे की तरफ ब्रेकडाउन दिया और हैवी वॉल्यूम के साथ हमको आज गिरावट देखने को मिली है। ऑलमोस्ट दो से ढाई ढाई मिलियन के साथ वॉल्यूम ट्रेड हुआ और उसके बाद हमको इसमें गिरावट, इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। तो डेफिनेटली अब यहाँ से स्टॉक स्लो एंड स्टडी नीचे की तरफ भी आ सकता है। देखो ऑलरेडी जिन लोगों ने नीचे के लेवल के आसपास फ्रेश बाइंग की होगी, देख सकते हो यहाँ से प्राइस एक्शन थोड़ा सा बुलिश हुआ था, इस स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल को हिट किया और यहीं से हिट करने के बाद अगेन हमको एक डबल टॉप ऊपर में देखने को मिला है। एंड उसके बाद देखोगे अगर नेकलाइन का ब्रेकडाउन हुआ तो अब स्लो एंड स्टडी स्टॉक जो है अगेन नीचे की तरफ आ सकता है, ठीक है। एक नया लो लगाने के लिए प्राइस आ सकती है। तो नीचे में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर सिंपली जो लास्ट स्विंग लो बना है तो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। उससे पहले अगर बात करूँ तो अगर प्राइस यहाँ से सपोर्ट लेकर एक बुलिश मोमेंटम देती है, यानी कि तेरह सौ का एक राउंड लेवल नंबर है जो कि इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, ठीक है। तो अगर प्राइस तेरह सौ पे सपोर्ट ले लेती है, ठीक है गाइस, अब ये पाँच से दस रुपये की कोई वैल्यू नहीं, वो ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन आपको एक चीज़ समझना है कि अगर प्राइस तेरह सौ पर सपोर्ट ले लेती है तो उसके बाद काफ़ी अच्छा होगा हमारे लिए, एक अगेन उम्मीद हो जाएगी कि अगर प्राइस यहीं से सपोर्ट लेने के बाद चौदह सौ का लेवल ब्रेक करती है। देखो हुआ क्या, देखो गिरावट हुई, यहाँ पर आई थी प्राइस तेरह सौ पर सपोर्ट लिया, फिर बाउंस किया, फिर से इसको ब्रेक डाउन किया, फिर से प्राइस ने बाउंस किया, ठीक है, चौदह सौ का हिट किया। अब प्राइस अगेन तेरह सौ पर सपोर्ट लेने के बाद बुलिश मोमेंटम देती है, तब भी आपको बाय हमेशा चौदह सौ के ऊपर ही करना है। चौदह सौ के लेवल के नीचे आपको फ्रेश बाइंग बिल्कुल भी नहीं करनी, क्योंकि तेरह सौ का लेवल हो सकता है एक एक दो दिन के लिए सपोर्ट ले और उसको भी ब्रेक कर दे और फिर हमको एक बड़ी गिरावट इसमें देखने को मिल जाए, ठीक है। तो अगर प्राइस को ऊपर जाना है, अगर प्राइस चाहती है कि वो ऊपर जाना चाहती है तो डेफिनेटली वो चौदह सौ का लेवल ब्रेक करेगी और जब तक चौदह सौ का लेवल ब्रेक नहीं होता है तब तक आपको इसमें फ्रेश बाइंग नहीं करनी है फॉर द लॉन्ग टर्म, ठीक है। थोड़ा सा अगर पोजिशनल ट्रेड आप चाहते हो तो डेफिनेटली आपको उसके हिसाब से बता रहा हूँ मैं, एक दो दिन के लिए नहीं बता रहा हूँ, इंट्राडे के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो लास्ट टाइम जो इसका ब्रेकडाउन हुआ था, देखो काफ़ी अच्छी तेजी हो रही थी, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर प्राइस सपोर्ट ले रही थी और इस लेवल के आसपास देखोगे तो 1500 के आसपास राउंड लेवल नंबर था, यहाँ से हमको ब्रेकडाउन देखने को मिला था, ठीक है। तो इस ट्रेंड लाइन का नीचे की तरफ ब्रेकडाउन हुआ था, उसके बाद से कंटिन्यूसली स्टॉक डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है। तो जब तक कि प्राइस 1400 का लेवल अभी के हिसाब से 1400 का लेवल जब तक नहीं ब्रेक करती तब तक हमको इसमें फ्रेश बाइंग नहीं करनी है। नीचे में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल तेरह का, अगर तेरह का लेवल ब्रेक होगा तो फिर हमको एक और भी प्राइस में गिरावट देखने को मिल सकती है। उसके बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट होगा वो होगा और ग्यारह यानी कि बारह का एक राउंड लेवल नंबर है, जहाँ पर प्राइस ने लास्ट टाइम सपोर्ट लिया था, जो कि प्राइस ने रिसेंट का लो बनाया तो वहाँ पर प्राइस जो है सपोर्ट ले सकती है, ठीक है। तो 1200 का लेवल दो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, 1300 का और 1200 का, ठीक है। फिलहाल आपको फोकस करना है, अगर प्राइस 1300 पर सपोर्ट ले लेती है तो भी आपको फ्रेश बाइंग 1400 के ऊपर करना है। जब तक कि प्राइस 1400 के ऊपर नहीं जाती है तब तक आपको इसमें फ्रेश बाइंग नहीं करनी है, क्योंकि हो सकता है वापस और भी बड़ी गिरावट हमको देखने को मिले एंड आपका जो पोजिशनल ट्रेड होगा वो आपका लॉस मेकिंग ट्रेड बन सकता है, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा, जब तक कि प्राइस इस लेवल को ब्रेक नहीं करती हो उससे पहले आपको फ्रेश बाइंग नहीं करनी है। आई होप कि सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होगी। एंड एक चीज़ ध्यान रखना, जो वीकली क्लोजिंग मिलनी चाहिए चौदह सौ के ऊपर अगर वीकली क्लोजिंग मिलती है तो हमारे लिए कंफर्मेशन होगा। और आज हैवी वॉल्यूम के साथ गिरावट हुई है तो ये गिरावट कंटिन्यू भी हो सकती है, तो अभी आपको फ्रेश बाइंग के लिए बिल्कुल भी नहीं सोचना है, ठीक है। सो गाइस यार ओवरऑल ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। एंड ऐसे अगर एनालिसिस वीडियो आप चाहते हो, टाइम पे इन सारी चीज़ों को देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर बेल आइकन को हिट कर देना, ताकि ऐसे एनालिसिस वीडियो आपसे मिस ना हो गए, टाइम पे इन सारी चीज़ों को देख पाओगे, देखने के बाद सारी चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाओगे। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ।